जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे channel Indian Defense News Hindi में, जहां आपके लिए लेकर के आते हैं इंडियन डिफेंस की टॉप अपडेट्स को कम से कम समय में। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
हम सब जानते हैं कि वर्ष 1999 कारगिल युद्ध में भारतीय सेना का जो पराक्रम था वो अतुलनीय था और हमारे सैनिकों ने अदम्य साहस और पराक्रम का परिचय दिया था। और इसी बीच नेटफ्लिक्स इंडिया से एक बड़ी रिपोर्ट सामने आ रही है, जहां पर नेटफ्लिक्स इंडिया भारत के 1999 कारगिल युद्ध में वायुसेना की जो भूमिका है उस पर एक वेब सीरीज बना रही है। दरअसल ये web series Operation safed Sagar पर आ, आ, कह सकते हैं आधारित होगी, जहां पर भारतीय वायुसेना के ऑपरेशन का एक रूपांतरण किया जाएगा और हम तक उसकी जो इन्फॉर्मेशन है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से पहुंचाई जाएगी, ताकि हम लोग भी भारतीय वायुसेना के इस पराक्रम से भलीभांति परिचित हो सके। और इसको डायरेक्ट कर रहे हैं ओमी सेन, जो कि असुर वेब सीरीज़ के लिए जाने जाते हैं और इसके लिए बाकायदा उन्होंने भारतीय वायुसेना के अधिकारियों के साथ एक डिटेल रिसर्च करी है और बारीकी से सारी चीज़ों को यहाँ पर पर्दे पर उतारा जाएगा। तो इस समय इंतजार है हमें इस वेब सीरीज़ का, जो कि नेटफ्लिक्स में आने वाली है। हम सब जानते हैं कि भारत और फ्रांस के बीच में राफेल एम को लेकर के जो निगोशिएशन का दौर है ये 30 मई को शुरू होना था, लेकिन जनरल इलेक्शन के रिजल्ट आने से पहले इसको पोस्टपोन कर दिया गया और 14 जून को खबर सामने आती है कि भारत और फ्रांस के बीच में एक बार फिर से राफेल एम को लेकर के निगोशिएशन का दौर शुरू हो गया है, जहां पर पचास हज़ार करोड़ रुपए की लागत में 26 की संख्या में राफेल एम फाइटर्स की खरीद की जानी है। इसके अलावा जो एसोसिएटेड इक्विपमेंट्स हैं ये भी शामिल होंगे। और इस दौरान जो फ्रांस के डिफेंस मिनिस्ट्री के अधिकारी हैं, डसाल्ट एविएशन के अधिकारी हैं, वो भारत के काउंटर पार्ट के साथ बात कर रहे हैं और माना जा रहा है कि इसी फाइनेंशियल ईयर के अंत में ये डील फाइनलाइज हो जाएगी और भारतीय नौसेना के लिए 26 राफेल एम फाइटर, जो कि एडवांस फाइटर्स हैं, या एन एस विक्रांत के लिए खरीद लिए जाएंगे। भारतीय नौसेना ने इसके लिए कुछ स्पेसिफिक मॉडिफिकेशंस की बात की है, अपग्रेड की बात की है और मीटियोर और स्कैल्प जैसी जो मिसाइल हैं इनकी डिमांड भी की गई है। साथ ही साथ इंडिजिनस मिसाइल जिसमें अस्त्र का नाम सामने है, इसकी डिमांड भी की गई है। दोस्तों, जब 2016 में राफेल डील फाइनलाइज की गई थी तो कुछ ऑफसेट ऑब्लिगेशन भी किए गए थे, ऑफसेट क्लॉज भी थे जिनको डसाल्ट एविएशन के द्वारा पूरा किया जाना था और ये सबसे बड़े ऑफसेट क्लॉज थे जिसमें 50% वैल्यू के आधार पर चीज़ें आगे बढ़नी थी। लेकिन अब रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि ऑलरेडी डसाल्ट एविएशन को फाइन कर दिया गया है क्योंकि उन्होंने अपने वादे की पूर्ति नहीं करी और इससे पहले 2021 में एमबीडीए के ऊपर भी फाइन लग चुका है क्योंकि उन्होंने जो वादा किया था वो पूरा नहीं किया। इस ऑफसेट क्लॉज के अंतर्गत कुछ क्रिटिकल टेक्नोलॉजी है जो डीआरडीओ को हैंडओवर की जानी थी, लेकिन वो अभी तक नहीं हुई है और प्रोग्रेस काफ़ी मिनिमल है और इसी चीज़ पर फ्रांस को चेताया गया है। हालांकि डसाल्ट एविएशन ने ये आश्वासन दिया है कि कम से कम समय पर वो अपने वादा को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं और अब भारत की तरफ से कोई भी उन्हें शिकायत सुनने को नहीं मिलेगी। आपको बता दें कि कैग की रिपोर्ट में इस पूरे ऑफसेट क्लॉज को लेकर के चिंताएं व्यक्त की गई थी। हम सब जानते हैं कि भारतीय थल सेना को हाल ही में सत्ताईस हज़ार A K two zero three rifles प्राप्त हुई हैं, जिनका निर्माण अमेठी में कोरबा फैक्ट्री में किया गया है। ये एक इंडिया रशियन जॉइंट वेंचर के अंतर्गत बनाई जाने वाले राइफल्स हैं, लेकिन इसको लेकर के आर्मी के एक सीनियर अधिकारी ने मीडिया से बात करते हुए ये बताया है कि ये सत्ताईस हज़ार राइफल जो डिलीवर की गई हैं, इनमें जो इंडिजिनस परसेंटेज है ये 25% है, यानी ये 25% इंडिजिनस कंपोनेंट के साथ बनाई गई हैं। हालांकि इसमें चिंता की कोई बात नहीं है क्योंकि चरणबद्ध तरीके से जो इंडिजिनस परसेंटेज है ये बढ़ता रहेगा और आने वाले दो वर्षों में जो इंडिजिनस कंपोनेंट का परसेंटेज है इसको 75% परसेंट तक लिए जाने का टारगेट रखा गया है। दरअसल बीच कुछ सेटबैक के बाद काम फिर से शुरू हुआ है और अब राइफल्स का निर्माण पूरी रफ्तार के साथ आगे बढ़ रहा है और ये राइफल पुरानी इंसास को रिप्लेस करने का काम करेंगी। भारतीय वायुसेना जो कि I W E R missile जो है एक्सटेंडेड रेंज के साथ आने वाली बी वी आर मिसाइल है, इसको लेकर के पिछले कुछ वर्षों में काफ़ी गंभीर थी और सुखोई थर्टी एम के आई और तेजस जैसे प्लेटफॉर्म में इसके इंटीग्रेशन की बात की गई थी। लेकिन अब भारतीय वायुसेना की तरफ से एक चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आई है, जहां पर भारतीय वायुसेना ने विदेशी मिसाइल्स के जगह भारत के जो अस्त्र सीरीज की मिसाइल है इनका पूर्ण समर्थन किया है और भारतीय वायुसेना के सोर्सेज के द्वारा ये कहा गया है कि अब भारतीय वायुसेना जो पूरी तरीके से सपोर्ट है I W E R को वो ख़त्म कर रही है और इनके जगह अब स्वदेशी बी वी आर मिसाइल्स को जगह दी जाएगी, जो कि क्रमशः सुखोई थर्टी एम के आई, राफेल और तेजस मार्क वन और मार्क टू जैसे जो एयरक्राफ्ट है इनमें हमें देखने को मिलेगी। यानी अब I W E R के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं। हमारी अगली बड़ी अपडेट एच एल ऑफिशियल के एक बयान को लेकर के है, जहां पर उन्होंने ये स्पष्ट किया है कि AMCA के लिए हमें मिनिमम 110 न्यूटन थ्रस्ट क्लास का इंजन क्यों जरूरी है, क्योंकि हाल ही में कुछ डिबेट ट्रिगर हुई थी जहां पर एफ फोर वन फोर के इस्तेमाल को बड़े पैमाने पर किए जाने की बात की गई थी। एच एल के अधिकारियों ने यह कहा है कि AMCA एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट होने वाला है जो कि सुपर क्रूज की कैपेबिलिटी के साथ में आएगा और इसके लिए यूनिक पावर रिक्वायरमेंट हमें पूरी करनी पड़ेगी और इन रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए सुपर क्रूज की कैपेबिलिटी को प्राप्त करने के लिए कम से कम हमें 110 न्यूटन थ्रस्ट क्लास के इंजन की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इससे कम पावर जो इंजन होंगे ये अंडर पावर्ड होंगे AMCA जैसे एयरक्राफ्ट के लिए और इसके लिए गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर के बातचीत चल रही है और आने वाले भविष्य में आप देखेंगे कि AMCA के लिए जो एडवांस इंजन है ये विकसित किए जाएंगे। आपको बताते चलें कि सैफरान इस समय नंबर वन पे लीड कर रही है और माना जा रहा है कि सैफरान ही वो कंपनी होगी जो कि गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर के AMCA प्रोग्राम के लिए एडवांस इंजन का निर्माण करेगी और आगे चल के ये इंजन एक दशक के अंतर्गत तैयार हो जाएंगे और ये इंजन क्रमशः 110 से लेकर के 120 न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करने में सक्षम होने वाले हैं। अगली बड़ी अपडेट F-35 Lightning two को लेकर के आ रही है। F-35 को लेकर के इंटरनेशनल मीडिया में ये कहा जा रहा है कि अमेरिका और, और चाइना के बीच में जो तनाव चल रहे हैं और भारत और चाइना के बीच में जो तनाव चल रहे हैं इसका फ़ायदा भारत को मिल सकता है, क्योंकि रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि अमेरिका इस समय सीरियसली भारत को एडवांस टेक्नोलॉजी ऑफर करने का मूड बना चुका है। हालांकि आधिकारिक तौर पर अमेरिका ने कभी भारत को F-35 Lightning two offer तो नहीं किया है, लेकिन यूएस कांग्रेस में कई बार इस बारे को इस मामले में बात हो चुकी है और अब माना जा रहा है कि अगर चीज़ें सामान्य ना हुई तो भारत को F-35 Lightning two तत्काल तौर पर ऑफर किए जा सकते हैं, क्योंकि चाइना अपने स्टेल्थ फाइटर के फ्लीट को रफ्तार के साथ डिप्लॉय कर रहा है और भारत के पास फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट आने में अभी एक दशक का समय लगने वाला है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।